हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। दोस्तों यहाँ पर झारखंड एजुकेशन प्रोजेक्ट काउंसिल JEPC की तरफ से नियुक्ति संबंधित विज्ञापन प्रकाशित किया गया है और ये जो नियुक्ति की जानी है वो senior professional and support staff के पद पर नियुक्ति की जानी है। शॉर्ट टर्म के लिए कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे ये नियुक्ति की जानी है। तो यहाँ पर देख लीजिए किस किस पद पर नियुक्ति की जानी है, कुल सीटों की संख्या कितनी है, सैलरी आपको कितनी दी जाएगी। चलिए हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में देख लेते हैं। तो पहला पद जो है वो यहाँ पर है फाइनेंस अकाउंट ऑफिसर के लिए और ये जो यहाँ पर पद है वो स्टेट लेवल पोजीशन के लिए है। एक पद पर नियुक्ति की जाएगी, अनरिजर्व कैटेगरी का है। सैलरी की बात करें तो तैंतीस हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये पर मंथ आपको यहाँ पर दिया जाएगा। दूसरा पद जो है वो एक्सपर्ट ई एम आई एस के लिए यहाँ पर नियुक्ति की जानी है, स्टेट लेवल पोजीशन के लिए एक पद पर यहाँ पर नियुक्ति की जाएगी, तैंतीस हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये आपको यहाँ भी सैलरी दी जाएगी। तीसरा जो पद है वो है डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर के लिए और यहाँ पर ये भी state cadre and district level position के लिए नियुक्ति की जानी है, कुल तीन पदों पर। और देख लीजिए यहाँ पर एक एससी के लिए है और एक यहाँ पर बी सी वन के लिए सीट है और एक ई डब्ल्यू एस के लिए सीट है। सैलरी की बात करें तो अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छियानवे रुपये आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। उसके बाद यहाँ पर फोर्थ नंबर जो पोस्ट है वो है assistant programme manager state cadre के लिए कुल उन्नीस पदों पर नियुक्ति की जानी है। जैसा कि आप यहाँ पर कैटेगरी वाइज यहाँ पर सीटों की संख्या देख सकते हैं। सैलरी की बात करें तो तैंतीस हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट ऑफिसर के लिए फिफ्थ नंबर जो है वो अकाउंट्स ऑफिसर के लिए है, स्टेट कैडर के पद पर नियुक्ति की जानी है, कुल सात पदों पर। सैलरी की बात करें तो तैंतीस हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये आपको यहाँ पर दिया जाएगा। सिक्स नंबर जो है वो कंप्यूटर प्रोग्रामर है, कुल छब्बीस पदों पर नियुक्ति की जानी है और यहाँ पर सैलरी जो दी जाएगी वो अट्ठाईस हज़ार चार सौ सैंतालीस रुपये आपको पर मंथ सैलरी दी जाएगी। सेवन्थ नंबर जो पोजीशन है वो है असिस्टेंट कंप्यूटर प्रोग्रामर के लिए और यहाँ पर कुल ग्यारह पदों पर नियुक्ति की जाएगी। सैलरी की बात करें तो छब्बीस हज़ार चार सौ चार रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। तो इस तरह से अलग अलग पदों पर अलग अलग संख्याओं में नियुक्ति की जानी है। और उसके बाद यहाँ पर जो मेंशन किया गया स्टार मार्क्स कर करके कि district of Ranchi, Dhanbad, Bokaro and Jamshedpur only, ठीक है, इन चार जिलों के लिए जो है वो नियुक्ति की जा रही है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। ठीक है, तो एज लिमिट की बात करें तो कम से कम आपका यहाँ पर 21 साल होना चाहिए और अधिकतम की बात करें तो 35 साल यहाँ पर होनी चाहिए। और कट ऑफ जो डेट रखा गया है वो यहाँ पर देख लीजिए, और कट ऑफ डेट जो रखा गया है वो एक सात दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। ठीक है, एक सात दो हज़ार इक्कीस कट ऑफ डेट रखा गया है। और यहाँ पर देख लीजिए अनरिजर्व कैटेगरी के लिए अधिकतम पैंतीस वर्ष है, female unreserved E W S B C one B C two से बिलोंग करती हैं तो उनके लिए अड़तीस वर्ष है। एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस हैं O B C one O B C two के लिए यहाँ पर सैंतीस वर्ष है और S C S T male female कोई भी हो तो उनके लिए चालीस वर्ष यहाँ पर अधिकतम उम्र सीमा रखी गई है। ठीक है, एज रिलैक्सेशन जो है वो यहाँ पर दी जाएगी और रिजर्वेशन का भी यहाँ पर रूल रेगुलेशन जो है वो पालन किया जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए द डेट ऑफ जो यहाँ पर purpose of acquiring educational qualification, शैक्षणिक योग्यता और जो उम्र सीमा की जो कट ऑफ डेट होगी वो एक सात दो हज़ार इक्कीस होगी। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपको सैलरी जो मेंशन किया गया है उसके अनुसार दिया जाएगा। और यहाँ पर जो आपको फ़ी पेमेंट करना है ऑनलाइन फॉर्म भरते वक्त, वो जनरल और ओबीसी के अभ्यर्थियों के लिए एक हज़ार रुपया है। और यहाँ पर देख लीजिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो है आपको यहाँ पर, वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर एस सी एस टी के अभ्यर्थियों को यहाँ पर पेमेंट करना होगा। ठीक है, आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है और इसकी अंतिम तिथि जो है वो आठ बारह दो हज़ार के शाम के पाँच बजे तक यहाँ पर आप आवेदन जमा कर सकते हैं। आठ बारह दो हज़ार इक्कीस के शाम के पाँच बजे तक ऑनलाइन आवेदन यहाँ पर जमा किए जाएंगे, जमा लिए जाएंगे। ठीक है, तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन जमा कर सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पर क्लिक करके आप ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन जमा कर सकते हैं। यहाँ पर क्वालिफिकेशन जो है मेंशन किया गया है, देख लीजिए यहाँ पर अकाउंट ऑफिसर के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है bachelor in commerce with fifty percent marks from recognise university. यहाँ पर जिनको एक्सपीरियंस होगा उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो कॉमर्स में यहाँ पर बैचलर डिग्री है, अगर पचास प्रतिशत मार्क्स आपका है किसी भी विश्वविद्यालय से, तो यहाँ पर फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर के लिए आप आवेदन जमा कर सकते हैं। ठीक है, preference will be given to person who has completed C A, I C W A, C S inter level with three years experience in the field of accounting in any government या organisation engaged in implementation of centre state government. ठीक है, अगर एक्सपीरियंस है तो उनको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा। एक्सपर्ट ई एम आईज के लिए यहाँ पर B C A with minimum fifty percent marks और P G diploma in computer science, I T, information और मैनेजमेंट यहाँ पर आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर तीसरा जो पद है वो डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर के लिए, तो master degree with minimum fifty percent marks from recognised university. Master degree है, पचास प्रतिशत कम से कम आपका अंक है, तो यहाँ पर आप आवेदन जमा कर सकते हैं। असिस्टेंट प्रोग्राम मैनेजर के लिए bachelor degree with minimum fifty percent marks from recognise university. ठीक है, यहाँ पर अगर आपका पचास प्रतिशत मार्क्स है, बैचलर डिग्री है, तो आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह से अकाउंट ऑफिसर के लिए यहाँ पर bachelor in commerce with minimum fifty percent marks from recognise university आपका होना चाहिए। अगर ये क्वालिफिकेशन है तो आपको यहाँ पर जो है वो प्रेफरेंस दिया जाएगा। ठीक है, वरीयता दी जाएगी। कंप्यूटर प्रोग्रामर के लिए यहाँ पर देखिए बी सी ए और P G diploma in computer application, I T, information management और M C A, M I T और B E B tech in computer I T यहाँ पर आपका होना चाहिए कंप्यूटर प्रोग्रामर के लिए। तो ये अलग-अलग क्वालिफिकेशन यहाँ पर रखी गई है। Seventh number assistant computer programmer के लिए है बी सी ए या फिर graduation with minimum fifty percent marks with one year P G diploma in computer application. ठीक है, या फिर information management from any recognised university. तो अगर ये सभी आपकी योग्यताएं हैं और आप चाहते हैं कि फॉर्म भरें तो आप यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन आठ बारह दो हज़ार इक्कीस तक ऑनलाइन आवेदन जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इसमें सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।